Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है over current protection of generator. ये इसका पार्ट टू का वीडियो है फ्रेंड्स। इसका पार्ट वन का वीडियो में हम लोग ओवर करंट प्रोटेक्शन हमारा जनरेटर में क्यों चाहिए, हम लोग जनरेटर का ओवर करंट प्रोटेक्शन में हम लोग क्या ट्रिपिंग करते हैं और इसका ओवर करंट प्रोटेक्शन सिंपल हमारा IDMT over current protection generator में क्यों यूज नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में हम लोग इन डिटेल इसका पहले वीडियो में डिस्कस किया था। तो आज का वीडियो में हम लोग इसका जो ओल्ड इसका simple IDMT over current का जगह हम लोग क्या यूज़ करते हैं, जो हमारा voltage dependent over current protection से और हमारा backup impedance over current protection है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स आज का वीडियो में। चलो फ्रेंड्स शुरू करेंगे आज की हमारा वीडियो। सो जैसे पहले वीडियो में बताया था हमारा, सो ओवर करंट प्रोटेक्शन हमारा जो क्या ट्रिप करते हैं, अगर हमारा ओवर करंट प्रोटेक्शन है जो हमारा बेसिकली इसका पर्पज़ है जनरेटर का जितना भी आपको फेज फॉल्ट्स है वो आपको बेसिकली जनरेटर का जो डिफरेंशियल प्रोटेक्शन है, जनरेटर और ट्रांसफार्मर का ओवरऑल डिफरेंशियल प्रोटेक्शन का बैकअप है हमारा ओवर करंट प्रोटेक्शन, ठीक है। और दूसरा पर्पज़ है हमारा जो भी हमारा सिस्टम में अनक्लियर्ड फॉल्ट्स है उसके लिए बैकअप है, ठीक है। और हमारा थर्ड पर्पज़ है हमारा इसका ब्रेकर का फेल्यूर है या नहीं तो कोई भी रिले का अगर फेल्यूर है तब उसके लिए भी ये बैकअप प्रोटेक्शन है हमारा, ठीक है। सो अगर आपको कभी भी हमारा बैकअप ओवर करंट प्रोटेक्शन है, बेसिकली अगर आपको backup over current protection अगर ऑपरेट हो गया तब आपको क्या ट्रिप करना चाहिए। अगर ये आपको ओनली जनरेटर का बैकअप प्रोटेक्शन है तब ये आपको क्लास ए ट्रिपिंग देना चाहिए, जैसे पहले वीडियो में बताया था उसमें आपको तीनों को टर्बाइन को भी बंद करना चाहिए, जनरेटर सर्किट ब्रेकर को भी बंद करना चाहिए और फील्ड ब्रेकर को भी ट्रिप करना चाहिए। अगर वो ओनली सिस्टम में जो अनक्लियर फॉल्ट है तब आपको ओनली ग्रुप से क्लास सी ट्रिपिंग है, उसमें आपको ओनली जनरेटर सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करना चाहिए, ठीक है। ओनली जनरेटर सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करना है। और अगर आपको वो सडनली अगर जनरेटर है लोड को काटने के अगर काटने से आपको यूनिट डिस्टर्ब होते हैं, अगर आपका टर्बाइन ओवर स्पीड हो जाते हैं उसमें आपको मैकेनिकल ट्रिप होने का चांस है, तब आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, आपको उस केस में भी आपको क्लास ए ट्रिप करना है, ठीक है। इसके बारे में पहले वीडियो में हम लोग इन डिटेल डिस्कस किया था, इसीलिए अभी का वीडियो में हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहे, जस्ट ओवरव्यू बता रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सो हम लोग इसका बारे में भी बताया था, हमारा जो प्रेफरेबल है हमारा जनरेटर का जो ओवर करंट प्रोटेक्शन में जो सीटी यूज़ करते हैं वो हमेशा न्यूट्रल का साइड से यूज़ करते हैं। सो पहले वीडियो में बताया था क्यों यूज़ करते हैं preferably neutral side, so that इसका जनरेटर का भी बैकअप रहेगा, वो सिस्टम का भी बैकअप रहेगा आगे का, राइट। उसका दोनों के लिए बैकअप प्रोटेक्शन जैसे ये एक्ट करेगा अगर हमारा सीटी का लोकेशन अगर न्यूट्रल का साइड है तो, ठीक है। तो जैसा हम लोग पहले वीडियो में बताया था, ठीक है। इसके बाद जैसा ये भी बताया था हम लोग सिंपल ओवर करंट प्रोटेक्शन हम लोग यूज क्यों यूज नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हमारा जो जनरेटर में कभी भी आपको शॉर्ट सर्किट होते हैं, ठीक है, जनरेटर में कभी भी आपको शॉर्ट सर्किट होते हैं तो क्या हो रहा है फ्रेंड्स, हमारा जनरेटर में शॉर्ट सर्किट हो रहा है तो आपका जो जनरेटर जो इम्पीडेंस ऑफर करेगा वो टाइम बेरिंग इन नेचर है, ठीक है। वो सबसे पहले आपको सब ट्रांसिएंट रिएक्टेंस आएगा, वो आपको सबसे कम रिएक्टेंस है, तो इसका करंट बहुत ज़्यादा है। इसके बाद आपको ट्रांसिएंट रिएक्टेंस है, इसका रिएक्टेंस थोड़ा एक्स टी डबल डैश से थोड़ा ज़्यादा है, सो करंट है थोड़ा कम हो गया। फाइनली ये आपको स्टेडी स्टेट या नहीं है तो सस्टेन रिएक्टेंस आएगा, वो आपको, आपको फाइनल जो करंट है वो सबसे कम करंट है इससे कंपेयर करेगा तो, ठीक है। हम पहले वीडियो में ये भी बताया था हमारा जो एक्स डी वैल्यू है बेसिकली जो आएगा वो एक्स डी वैल्यू जनरली हमारा सिस्टम में 1.0 से ऊपर रहते हैं, ठीक है। इसीलिए आपको जो नॉर्मल आपका जो सस्टेन शॉर्ट सर्किट करंट है वो नॉर्मल जो जनरेटेड रेटेड करंट से भी कम रहते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग सिंपल आईडीएमटी करंट, करंट का रिले हम लोग यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसका और भी दो रीज़न पहले बताया था, क्योंकि आपका जो मिनिमम शॉर्ट सर्किट करंट है, steady state short circuit current, वो आपको जो आएगा वो भी आपको इससे कम आ जाते हैं, ठीक है, जो रेटेड करंट से। सो कोई भी केस में ये कम है, और इवन आपको इसका जो टाइम भी अगर बैकअप के लिए आप यूज़ करेगा तो आपको इसका टाइम डिले भी बहुत कम मिलेगा आपको आईडीएमटी कर्व में, ठीक है। सो आईडीएमटी क्या है, मतलब inverse definite minimum time, minimum time है वो फिक्स्ड है, वो मिनिमम टाइम है <coughs> वो आपको सबसे कम मिलेगा, मतलब 250 या वन, वन फिफ्टी मिली सेकेंड मिलेगा। सो उससे आपको बैकअप प्रोटेक्शन अचीव नहीं कर सकते, ये एकदम वो आपको मेन प्रोटेक्शन के साथ कॉम्पिटेट कर रहे हैं। सो इसी का वजह से, ये तीन रीज़न का वजह से हम लोग सिंपल आईडीएमटी का ओवर करंट प्रोटेक्शन रिले को हम लोग जनरेटर में यूज नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बारे में पहले वीडियो में ऑलरेडी हम लोग डिटेल बताया था, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप मिस हो गए तो प्लीज़ वॉच that video, इसके बाद ये वीडियो देख लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है।
सो <clears throat> यहाँ तक हम लोग पहले डिस्कस किया था। सो इसीलिए हम लोग क्या प्रोटेक्शन यूज़ करने हैं, हमारा जितना भी आपको जनरेटर में Phase Fault Backup Protection के लिए हम लोग सिंपल आईडीएमटी को यूज़ नहीं करते हैं। इंस्टेड ऑफ सिंपल आईडीएमटी का जगह हम लोग Voltage Dependent Protection को यूज़ करते हैं और हमारा Impedance Protection को यूज़ करते हैं, राइट। जो Voltage Dependent Over Current Relay है, ये बेसिकली इसका जो एनसी कोड है, <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, जो एनसी कोड है वो आपको 51V है, एनसी कोड है। और इसमें आपको दो प्रकार का रिले मिलते हैं, एक आपको Voltage Controlled Relay है, दूसरा आपका Voltage Restrained Relay है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद ये, ये आपको Voltage Dependent Over Current Relay से है। इसके बाद आपको Phase Fault Backup के लिए आप इम्पीडेंस के रिले भी यूज़ कर सकते हैं, सिंपल बैकअप इम्पीडेंस रिले है, 21G है, ठीक है फ्रेंड्स। ये अगर आप देखेगा तो ये इससे थोड़ा ज़्यादा एडवांटेजेस है, ठीक है। वो क्यों में हम लोग आगे इन डिटेल इसके बारे में डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। सबसे पहले आपको जो Voltage Dependent Over Current Relay में क्या है एडवांटेज, ये बेसिकली ए बी, ये Voltage Dependent Over Current Relay ये दोनों भी, ये दोनों भी आपको आईडीएमटी या डेफिनेट टाइम का ओवर करंट रिले है, लेकिन आपको इम्प्रोवाइज्ड ओवर करंट रिले है, जो आपको नॉर्मल हमारा आईडीएमटी ओवर करंट या नॉर्मल हमारा ओवर करंट रिले में जो हम लोग अचीव नहीं कर पा रहे हैं उसको हम लोग एड ऑन फीचर है, एक और फीचर डालकर, ये फीचर क्या है हमको वोल्टेज का डिपेंडेंट ओवर करंट है ये रिले, ठीक है। वो फीचर डाल के वोल्टेज को देख के इसको ओवर करंट सेटिंग देना है, वो फीचर डाल के इसको इम्प्रूव, इसीलिए इसको बोलते हैं improvised IDMT over current relay, ये कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसका पर्पज़ यही है कि हमारा जो नॉर्मल ओवरलोड, नॉर्मल हमारा लोड करंट में जो जनरेटर अगर नॉर्मल लोड करंट अगर कैरी कर रहे हैं, ठीक है, तब क्या होगा हमारा जनरेटर का टर्मिनल पे जो वोल्टेज होगा, टर्मिनल वोल्टेज वो भी नॉर्मल होगा। उस टाइम पे इसका जो पिकअप रहना चाहिए जो रेटेड नॉर्मल करंट से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। सो जनरली हमारा जनरेटर है जो रेटेड करंट अगर 100% मान लिया तो ये आपको 110% तक ये आपको जनरेटर जनरली विथस्टैंड है। सो इसका जो पिकअप पे आपको रेटेड वोल्टेज पे आपको पिकअप पे 110% से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका कभी भी फॉल्ट होता है तो तब आपको वोल्टेज कम हो जाएगा, कभी भी फॉल्ट होता है तो, क्योंकि इसका जो रिएक्टेंस है सडनली आपको सब ट्रांसिएंट रिएक्टेंस हो जाएगा, इसके बाद ट्रांसिएंट हो जाएगा, फाइनली आपको स्टेडी स्टेट रिएक्टेंस हो जाएगा। तो स्टेडी स्टेट रिएक्टेंस मतलब आपको, आपको 1 से ज़्यादा है, मैं आपको पहले बताया था। सो इसका जो करंट है बेसिकली रेटेड करंट से कम है और इसका वोल्टेज भी कम है, राइट। तो इसकी वजह से कभी भी आपको वोल्टेज कम हो रहा है तो इसका पिकअप करंट भी हम कम करेंगे, सो that हमको एक ही ओवर करंट रिले में हम लोग वोल्टेज को देखकर, अगर वोल्टेज सही है तो अलग पिकअप पे, वोल्टेज सही नहीं है तो अलग पिकअप पे। सो हमारा जो पहले हम लोग जो डिस्कस किया था पार्ट वन का वीडियो में, जो simple IDMT over current relay का वजह से जो इसका जो डीमेरिट्स है उसको ओवरकम करके हम लोग सिंपली वोल्टेज को देख के इसको हम लोग ओवरकम करके जो बनाया था रिले है वो है हमारा voltage dependent over current relay friends, ठीक है। So voltage dependent over current relay में भी हमारा दो प्रकार का रिले है, एक सिंपल Voltage Controlled रिले है, एक Voltage Restrained रिले है फ्रेंड्स, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा Voltage Controlled रिले है, अगर इसको देखेगा तो इसका सेटिंग है फ्रेंड्स, इसका कैरेक्टरिस्टिक है ऐसे रहते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, अगर आप देखेगा तो इसका जो एक्स एक्सिस में इसमें आपका टर्मिनल वोल्टेज है, वाई एक्सिस में इसका जो करंट पिकअप है। हम लोग ऑलरेडी बताया था जो वोल्टेज को देखकर वोल्टेज का अकॉर्डिंगली इसका पिकअप सेट करना है, ठीक है। सो अगर इसका जो वोल्टेज है, ठीक है, जो वी एस सी हमारा रेटेड वोल्टेज है, ठीक है। अगर हमारा वोल्टेज है जो हमारा टर्मिनल वोल्टेज रेटेड वोल्टेज है, ठीक है, सो रेटेड वोल्टेज है तो क्या होना चाहिए हमारा, ठीक है, जो रेटेड वोल्टेज है तो हमको जो पिकअप होना चाहिए वो आपको I S one है। I S one क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, हमारा जो जनरेटर का हमारा रेटेड लोड करंट है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट लोड करंट है, लेकिन जनरेटर विथस्टैंड कर सकते हैं one percent, one ten percent तक विथस्टैंड कर सकते हैं। सो इसीलिए इसका जो पिकअप है आपको वन टेन परसेंट से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। सो जनरली इसका पिकअप रखते हैं लोग, depends on relay to relay engineer है, वन टेन परसेंट से लेकर वन फिफ्टी परसेंट तक इसका पिकअप पे जो आपको जनरेटर के लिए कन्वीनियंट है, जो जनरेटर विथस्टैंड कर सकते हैं, जो रेटेड लोड करंट है नॉर्मली उससे ऊपर रखना है, वन टेन परसेंट के ऊपर रखना है। सो जनरली इसका रेंज है वन टेन परसेंट से लेकर वन फिफ्टी परसेंट के बीच में इसका पिकअप रहता है I S one, ठीक है। और इसका जो वी एस का रेटिंग है रेटेड टर्मिनल वोल्टेज है, ठीक है friends, V S is rated, rated terminal voltage है, ठीक है। सो वी एस हो गया रेटेड टर्मिनल वोल्टेज पे आपको जो पिकअप होगा वन टेन परसेंट से ऊपर होगा, राइट। आपको कभी भी, ठीक है, कभी भी आपको वी एस से कम हो गया, ठीक है, वी एस से कम हो गया तो इसका जो पिकअप हो जाएगा वो आपको I S to हो जाएगा, ठीक है। I S two is basically K into I S one है, ठीक है friends, K into I S one है, ठीक है। सॉरी फ्रेंड्स, जो पहले बताया था जो वी एस है बेसिकली हमको क्या है, इसका जो पिकअप है बेसिकली आपको रेटेड वोल्टेज पे रहना चाहिए। रेटेड वोल्टेज बेसिकली यहाँ से होगा, ठीक है। आपको ये जो इसका जो वी एस सेटिंग है जो हमने, जो यहाँ जो सेट कर रहा था जो वी एस है, ये बेसिकली आपको मतलब थर्टी परसेंट से लेकर सिक्सटी परसेंट का वोल्टेज है जो बेसिकली, ठीक है। जनरली हम लोग थर्टी परसेंट या फोर्टी, थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट इसका वोल्टेज रखते हैं जो रेटेड वोल्टेज से, ठीक है। सो अप टू हमारा इसका जो वोल्टेज तक, इसका जो रेटेड वोल्टेज का जो परसेंटेज हम लोग रखा था वी एस, इसका जो सेटिंग है ये बेसिकली हम लोग नॉर्मली आप देखेगा तो इसका थर्टी परसेंट या नहीं है तो फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट है। बेसिकली आपको जनरेटर टू जनरेटर चेंज हो सकते हैं या सिस्टम टू सिस्टम चेंज हो सकते हैं, ठीक है। So as a relay engineer मैं प्रेफर करता हूँ इसको थर्टी परसेंटेज ऑफ वोल्टेज रख दीजिए, ठीक है। So up to thirty percentage of voltage तक, क्योंकि कभी भी फॉल्ट होता है तो आपका वोल्टेज थर्टी परसेंट से नीचे चलते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग पहले डिस्कस किया था, क्योंकि हमारा जनरेटर का Phase Fault है तो आपको ऑब्वियसली वो थर्टी परसेंट से नीचे जा सकते हैं। अगर आपका सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग सिस्टम है तो तब आपको क्या होगा, आपको फिफ्टी परसेंट तक आप इसको रख सकते हैं, ठीक है। सो मैं सिस्टम को वीक सिस्टम जैसे समझ के मैं बता रहा हूँ, इसको मैं थर्टी परसेंट रखा सेटिंग, ठीक है। सो थर्टी परसेंट वोल्टेज से ज़्यादा है तब इसका जो पिकअप होगा आपको वन टेन परसेंट से ज़्यादा है। अगर थर्टी परसेंट से वोल्टेज से कम है तब इसका जो पिकअप है, इसका जो भी हम लोग पिकअप डाला था उसका फोर्टी परसेंट वैल्यू है I S to होगा, ठीक है। तो इसका I S to का setting is equal to some constant K into I S one है। आपको रिले में I S one set करना है और इसका जो फैक्टर है के सेट करना है, ठीक है। So I S, I S two by I S one is equal to K है फ्रेंड्स, ठीक है। वो के को सेट करना है और वी एस का सेटिंग सेट करना है, ठीक है। सो इस रिले में आपको तीन सेटिंग रहेगा, ठीक है, तीन सेटिंग रहेगा और एक और रहेगा आपका ये कर्व कौन सी टाइप है ओवर करंट का, डेफिनेट टाइम है या नहीं है तो I D M T है। अगर I D M T है तो इसका टी एम एस क्या है, डेफिनेट टाइम है तो इसका टाइम डिले क्या है, वो एक सेट करना पड़ेगा, ठीक है। सो आपको टोटली आपको क्या हो गया, पाँच पैरामीटर हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले सेटिंग है इसका I S one है, I S one is greater than one ten percent है। हम लोग जो सेट किया था for example one ten, one fifteen percent इसका I S one set किया, ठीक है। इसके बाद है वी एस है जो होगा हमारा थर्टी परसेंट वोल्टेज सेट किया था मैंने, thirty percentage of rated voltage, ठीक है। इसके बाद जो इसका के वैल्यू है, K value is I S two divided by I S one, मतलब आपको जो या नहीं है तो I S two value basically इसका फोर्टी परसेंटेज ऑफ, ठीक है, जो I S one value का है इसका फोर्टी परसेंट वैल्यू मैंने इसका I S to का वैल्यू रखा, ठीक है। उसी को ही मैं के बोल रहा हूँ, कितना percentage of I S one value है, ठीक है, वो के ही है, ठीक है। तो तीन सेटिंग हो गया। इसके बाद जो इसका बाद जो पिकअप हो गया अभी, ठीक है, इसके बाद जो ये बेसिकली पिकअप हम लोग अभी तक फिक्स किया है, ठीक है। पिकअप के बाद जो आपको कर्व फॉलो करेगा वो I D M T है, डेफिनेट टाइम है, ठीक है। सो हम हमेशा हम लोग ओवर करंट बैकअप प्रोटेक्शन है तो I D M T use करते हैं प्रेफरेबली। अगर आप डेफिनेट टाइम यूज़ किया तो इसमें टाइम डिले रहेगा, I D M T use किया तो आपको कर्व रहेगा और इसका टी एम एस रहेगा, ठीक है। सो अगर मैं इसका I D M T ले रहा हूँ, अभी इसका प्लॉट कैसे होगा फ्रेंड्स, अगर आप देखेगा तो जो आपका I S one setting है, ठीक है, यहाँ आप देखेगा तो ये, ये फॉल्ट करंट है, ये आपका रिले ऑपरेटिंग टाइम है, ठीक है। अगर इसका जो पिकअप पे मैं I S one set किया तो I S one कब होगा आपको वी एस से ग्रेटर है, ठीक है, थर्टी परसेंट वोल्टेज से अगर ज़्यादा है तब आपको I S one का पिकअप पे और इसका जो टाइम है I D M T है, ठीक है, इसको जो टी एम एस में सेट किया था बैकअप के हिसाब से, ठीक है, इसका टी एम एस से मैंने सेट कर दिया। जनरली हम लोग पॉइंट सेवन या पॉइंट सिक्स पे अकॉर्डिंग टू हमारा जो बैकअप प्रोटेक्शन है ना, सो सिस्टम का बैकअप प्रोटेक्शन है तो उसका कैसे ही उसका कर्व का जस्ट आपको ऊपर होना चाहिए, ठीक है, बैकअप पे, ठीक है। सो ऐसा आपको सेट करना पड़ेगा इसका टी एम एस, ठीक है। अगर वो डेफिनेट टाइम है तो इसको भी डेफिनेट टाइम कर सकते हैं, लेकिन I D M T करने से आपको अच्छा ही है, ठीक है। I D M T करने से आपको यहाँ आपको मार्जिन मिल जाएगा इस साइड, ठीक है। सो मैंने I D M T रखा था यहाँ I S one में आपको ये कर्व है आपको, ठीक है, यहाँ आपको सिंपल इन्वर्स ही मोस्टली देते हैं, ठीक है। इसके बाद आप टी एम एस सेम रखा मैंने, सेम टी एम एस से सेम कर्व है, आपको एक ही ऑप्शन रहते हैं, कर्व सेट कर दिया मैंने सिंपल इन्वर्स, ठीक है, I D M T set किया, कर्व है सिंपल इन्वर्स से। इसके बाद इसका जो टी एम एस सेट कर दिया मैंने पॉइंट सिक्स पे सेट किया फॉर एग्जांपल, तब I S one में एक और फॉलो करेगा, ठीक है। I S one मतलब आपको वी एस से ज़्यादा है, आपको थर्टी परसेंट वोल्टेज से ज़्यादा है तो इसका पिकअप I S one रहेगा इस कर्व का। अगर थर्टी परसेंट से कम है तो आपका इसका पिकअप पे forty percentage of I S one रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये है इसका voltage controlled over current relay, ठीक है। तो इससे हम लोग अगर आपका नॉर्मल ओवरलोड कंडीशन पे है, ठीक है, नॉर्मल हमारा सिस्टम रनिंग चल रहा है नॉर्मल लोड कंडीशन पे है, तब इसका जो पिकअप पे वन टेन परसेंट पे ऊपर है तो आपको जनरेटर है इसका रेटेड करंट से नीचे रहते हैं तो ये पिक ही नहीं होगा, ठीक है। नॉर्मल हमारा बैकअप प्रोटेक्शन का जो मेन पर्पज़ है, नॉर्मल कंडीशन पे कुछ भी डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए सिस्टम को, सो ये डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं। कभी भी फॉल्ट हुआ है तो क्या होना चाहिए, वो फॉल्ट का बैकअप देना चाहिए। कभी भी फॉल्ट हो गए तो हमारा वोल्टेज कम हो रहे हैं तो इसका पिकअप भी हम लोग बहुत कम कर रहे हैं, ठीक है, कम करके हमको इसका बैकअप दे रहे हैं सिस्टम को और जनरेटर को, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये है हमारा voltage controlled over current relay है। इसमें हमको दो स्टेज भी आप सेट कर सकते हैं, स्टेज वन स्टेज टू। जैसे हम बताया था स्टेज वन जो सबसे पहले वाला है आपको सिस्टम बैकअप्स के लिए, इसका थोड़ा सा टाइम डिले के साथ आप स्टेज टू सेट कर दीजिए, थोड़ा सा और टाइम टी एम एस का बढ़ा के उसमें आपको जो स्टेज वन में आपको क्लास सी ट्रिपिंग देना ओनली जनरेटर ब्रेकर को। स्टेज टू में आपको आपको क्लास ए ट्रिपिंग दे देना सबका, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऐसे हम लोग इसको वेल आपको बैकअप प्रोटेक्शन दे सकते हैं दोनों जनरेटर के लिए और सिस्टम के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपको voltage controlled over current protection relay है, ठीक है। इसकी बाद है फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट है हमारा voltage restrained over current protection relay है, ठीक है। तो voltage restrained over current relay कैसे रहेगा, अगर इसका देखेगा तो पहले क्या हो रहा है, इसका पिकअप पे फिक्स है, दो वैल्यू से पिकअप, या I S one है या I S to है। लेकिन वोल्टेज रिस्ट्रेंट में क्या है, ये भी एक I D M T जैसे ही है, मतलब वो वोल्टेज रिस्ट्रेंट में इसका पिकअप पे वोल्टेज का साथ वेरी हो रहे हैं। अगर वोल्टेज का मतलब इसका अभी आप देखेंगे तो रेटेड वोल्टेज का आसपास है तो इसका पिकअप पे वन टेन परसेंट से ऊपर है I S value. अगर इसका ये के वैल्यू अभी यहाँ भी के वैल्यू सेट करते हैं हम लोग, के वैल्यू भी सेम हम लोग फोर्टी परसेंट सेट करते हैं के, जैसे यहाँ बताया था I S two value is equal to K into I S value, ठीक है। सो के में पॉइंट फोर सेट किया था, ठीक है। सो यहाँ क्या हो रहा है आपका रेटेड वोल्टेज तक आपको वन टेन परसेंट से ऊपर है। इसके बाद आपको जो मिनिमम वैल्यू है आपको थर्टी परसेंट वोल्टेज पे आपको क्या हो रहा है, थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट वोल्टेज पे आपको क्या हो रहा है, फोर्टी परसेंटेज अब इसका सेटिंग हो रहे हैं और बीच में अकॉर्डिंगली इसका कम हो रहे हैं। अगर वोल्टेज कम हो रहे हैं तो कम हो रहे हैं, वोल्टेज ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा सेटिंग बढ़ रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो यहाँ आपको क्या हो रहा है, आपको यहाँ आप देखेगा तो कितना सेटिंग है फ्रेंड्स, यहाँ आपको यहाँ आप देखेगा तो सबसे पहले सेटिंग है आपको I S का सेटिंग है, ठीक है। ये हम लोग वन टेन परसेंट से ऊपर रखते हैं। सो इसका रेंज है वन टेन परसेंट से लेकर one fifty percentage of rated current है, जनरेटर का रेटेड करंट है, ठीक है। सो बेसिकली वन टेन परसेंट से ऊपर रखते हैं, ठीक है। इसका जो we to का सेटिंग है, ठीक है, जो we to set करेंगे हम लोग, ये नियर टू इसका जो रेटेड वोल्टेज सेट करना है, ठीक है। रेटेड वोल्टेज का इसका 90 परसेंट या 80 परसेंट सेट कर दीजिए इसका we to का, ठीक है। इसके बाद हमारा जो we one setting है that is equal to thirty percent of rated voltage है, ठीक है। और इसके बाद है थर्टी परसेंट वोल्टेज है। इसके बाद जो के वैल्यू है आप पॉइंट फोर सेट कर दीजिए, जो पहले वैल्यू का फोर्टी परसेंट है, ठीक है फ्रेंड्स, फोर्टी परसेंट सेट कर दिया, ठीक है। सो अभी क्या हो गया आपको चार सेटिंग हो गया, एक I S का सेटिंग है और इसका करस्पॉन्डिंग वोल्टेज का सेटिंग है, ठीक है। और दूसरा के I S value मतलब इसका सेटिंग है और इसका करस्पॉन्डिंग वोल्टेज का वैल्यू है, चार है, ठीक है फ्रेंड्स। I S है वन टेन परसेंट से ऊपर है, V two is near to rated voltage है, ठीक है। और इसका जो we one है thirty percentage of rated voltage है, और जो इसका पिकअप है बेसिकली इसका फोर्टी परसेंटेज ऑफ इसका पिकअप है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर इसमें भी आप जो करंट है ये बेसिकली पिकअप है, ओनली पिकअप है, ठीक है। ये चार सेटिंग के बाद आपको करंट का पिकअप आ गया। इसके बाद आपको डेफिनेट टाइम देना है, डेफिनेट टाइम है तो इसका टाइम डिले सेट करना पड़ेगा। अगर I D M T देना है, I D M T I तो आपको इसका जो कर्व कौन सी कर्व है और इसका जो टी एम एस है वो सेट करना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगर मैंने I D M T prefer कर रहा हूँ तो इसका I D M T देखेगा तो आपको चार पॉइंट पे मैं दिखा रहा हूँ, एक we to पे, एक वी बी इस वोल्टेज पे, एक वी ए का वोल्टेज पे, एक वी वन का वोल्टेज है, ठीक है। अगर I D M T curve characteristic अगर ओनली पिकअप चेंज कर रहे हैं तो क्या होगा, लेफ्ट से राइट मूव होगा, ठीक है फ्रेंड्स, जैसे ये है, ठीक है। सबसे कम पिकअप पे आपको यहाँ सबसे लेफ्ट होगा, सबसे ज़्यादा पिकअप पे आपको सबसे राइट पे होगा। ओनली लेफ्ट टू राइट ये चेंज होगा पिकअप बढ़ाने से, ठीक है। आपको और कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि सेम टी एम एस वैल्यू है, point six five T M S रखा था मैंने सबका, और सब में आपको सेम मैंने सिंपल इनवर्स या नॉर्मल इनवर्स रखा था, ठीक है फ्रेंड। सो क्या हुआ आपको, आपको we to है इसका जो रेटेड वोल्टेज का आसपास है, इसका जो पिकअप है इसका ये आपको ये मिल गया था I S का पिकअप है, वो I S में आपको इसका normal inverse point six five T M S में आपको ये मिल गया था, ठीक है फ्रेंड्स। और वी वन में जो आपको के I S पे आपको क्या मिला था, ये आपका कैरेक्टरिस्टिक मिल गया, ठीक है। और बीच में, ठीक है, बीच में फॉर एग्जांपल वी ए है, वी ए में आपको ये मिल गया था और वी बी में आपको ए मिल गया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ भी सेम है, आपका जो मेन जो I D M T over current, simple I D M T over current characteristic जो अचीव नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ वो अचीव कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन वो एडवांटेजेस है सिंपल Voltage Controlled से। Voltage Controlled में क्या है, सडन ट्रांजिशन है, ठीक है, लेकिन यहाँ वोल्टेज का साथ इसका पिकअप भी आपको चेंज हो रहे हैं, ठीक है। ये पिकअप भी एक I D M T characteristic follow कर रहे हैं, ठीक है। वोल्टेज का साथ चेंज हो रहे हैं, अगर वोल्टेज ज़्यादा कम हो रहा है तो इसका पिकअप भी ज़्यादा कम हो रहा है, ठीक है। अगर वोल्टेज हेल्दी है तो थोड़ा सा मतलब अच्छा है तो इसका पिकअप भी थोड़ा अच्छा मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है। इसमें आपको ट्रांसिएंट्स में और फॉल्ट्स में सब में आपको इसका स्टेबिलिटी और इसका सेलेक्टिविटी बहुत अच्छा मिल जाएगा voltage restraint over current protection में, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये है हमारा voltage restraint over current relay है, ठीक है। ये दोनों हो गया। इसकी बाद है, ठीक है, इसकी बाद है हमारा जो नेक्स्ट प्रोटेक्शन है फ्रेंड्स, बैकअप Impedance Protection है, ठीक है। बैकअप Impedance Protection में हम लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, अभी तक हम लोग क्या कर रहे हैं, वोल्टेज और करंट को देखकर कर रहे हैं, ठीक है। अभी हम लोग इम्पीडेंस देख लेंगे, ठीक है, बैकअप इम्पीडेंस है, ठीक है। अगर आपको Backup Impedance Protection भी सेम ही है, बैकअप प्रोटेक्शन है फॉर जनरेटर फॉल्ट के लिए, और सिस्टम में कोई भी अनक्लियर फॉल्ट है तो उसको भी क्लियर करने के लिए हम लोग अभी बैकअप का जगह मतलब Voltage Over Current Relay का जगह हम लोग इम्पीडेंस रिले को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ये भी आपको फेज इम्पीडेंस ही है फ्रेंड्स, ठीक है, आपको ग्राउंड के लिए यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। ये जो इम्पीडेंस के लिए भी जो आप सीटी जो लोकेशन क्या होगा, सीटी का लोकेशन यहाँ भी आपको दो जगह हो सकते हैं, एक आपका टू वर्ड्स ट्रांसफार्मर है फेस साइड भी हो सकते हैं, या टू वर्ड्स न्यूट्रल पॉइंट है न्यूट्रल साइड भी हो सकते हैं, ठीक है। बिफोर न्यूट्रल पॉइंट है तीनों फेस का आर वाई बी का जो सीटी लगाएगा न्यूट्रल सीटी बोलते हैं इसको, इस साइड अगर लगाएगा तो फेस सीटी बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो जैसे पहले बताया था ऐसे ही सेम इसका आइडियल लोकेशन है, प्रेफर्ड लोकेशन है आपको हमेशा इस जगह है फ्रेंड्स, ठीक है। सो आइडियल लोकेशन आपको यहाँ है, यहाँ रखने से क्या होगा आपको, मतलब सॉरी इसका आइडिया इसका क्या है, यहाँ रखने से क्या होगा आपको, एक्चुअली आपको इसका जो इम्पीडेंस आपको पता चल जाएगा, ठीक है। सो ये है फ्रेंड्स, इसको अगर देखेगा तो ठीक है फ्रेंड्स। सो अभी क्या हो रहा है, आपको दो जगह रख सकते हैं, आपको जैसे पहले बताया था सेम ही आपको दोनों में, अगर आपका सिस्टम में और भी सोर्सेस है, आप सीटी का लोकेशन यहाँ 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 कहीं पे भी लगा सकते हैं, लेकिन प्रेफरेबली यहाँ लगाने से आपको दोनों कवर हो जाएगा कोई भी केस में, इररेस्पेक्टिव ऑफ सोर्स है या नहीं है, या नो लोड कंडीशन पे, कोई भी कंडीशन पे आपको ये बैकअप इम्पीडेंस आपको प्रोवाइड कर ही देगा, ठीक है फ्रेंड्स। या यहाँ आपको सीटी रहेगा और इसका वोल्टेज है यहाँ रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। वोल्टेज यहाँ से ले रहे हैं फेस साइड से और इसका करंट ले रहे हैं न्यूट्रल साइड से, ठीक है फ्रेंड्स। अभी इसका जो रिले इम्पीडेंस कैलकुलेट करेगा वोल्टेज डिवाइडेड बाय करंट, ठीक है friends, voltage divided by current है। तो अभी आपको क्या होगा फ्रेंड्स, ठीक है, अभी आप देखेगा तो होगा क्या है इसमें आपको, अगर आपका वोल्ट सिस्टम में अगर जनरेटर में फॉल्ट है तब क्या होगा, आपका वोल्टेज भी कम होगा इसमें, ठीक है। अगर आपको जनरेटर में फॉल्ट है, अगर मैंने वोल्टेज रिले वोल्टेज यहाँ से टैप कर दिया और करंट भी यहाँ से टैप कर दिया, तब क्या होगा, मेरा वोल्टेज भी कम हो गया, ठीक है, फॉल्ट का वजह से, और करंट भी क्या होगा आपको कम ही है, ठीक है। आपको यहाँ भी आप देखेगा तो इसका कैरेक्टरिस्टिक में आप देखेगा तो अगर वोल्टेज अच्छे है तो इसका पिकअप हम लोग बढ़ा रहे हैं, अगर वोल्टेज और आपको कम हो रहे हैं, ड्रॉप हो रहे हैं, तो आपको इसका पिकअप हम लोग घटा रहे हैं, कम कर रहे हैं, राइट। अभी इम्पीडेंस कैरेक्टरिस्टिक में क्या हो रहा है, इसका रेशियो देख रहे हैं हम लोग, रेशियो देख रहे हैं तो क्या हो रहा है, रेशियो हमेशा कांस्टेंट ही है ऑलमोस्ट, ठीक है, क्योंकि वोल्टेज चेंज होने से करंट भी चेंज हो रहे हैं, ठीक है। इसका रेशियो क्या हो रहे हैं, मतलब इररेस्पेक्टिव ऑफ आपका फॉल्ट लोकेशन है, ठीक है, इररेस्पेक्टिव ऑफ आपका फॉल्ट का जो आपका सिंपल आईडीएमटी कैरेक्टरिस्टिक में जो डिसएडवांटेज है, ठीक है, वो आपको अगर Impedance Protection यूज़ करने से, ठीक है, Impedance Protection यूज़ करने से वो डिसएडवांटेज आपको है ही नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। सो क्योंकि हम लोग इसका आपको वोल्टेज कम होने से आपको क्या हो रहे हैं, इसका जो फॉल्ट भी क्या हो रहा है, पहले ही हमारा जनरेटर का एक्स डी प्लस कुछ और है, सिस्टम का फॉल्ट है जो देख रहे हैं एक्स डी प्लस कुछ और है। अगर आपको यहाँ फॉल्ट हुआ है तो वो सब आपको शॉर्ट हो गया, तो आपको जनरेटर है एक्स डी है इससे कम दिखेगा आपका, ऑब्वियसली जनरेटर का फॉल्ट है तो। सो अगर हम लोग इम्पीडेंस ऐसे ड्रॉ करेंगे एक्स डी का अंदर है तो अब इसको ट्रिप करना है बैकअप में, ठीक है फ्रेंड्स, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। सो जो बेसिकली हमारा जो मेन बैकअप प्रोटेक्शन का जो पर्पज़ है, नॉर्मल ओवरलोड नॉर्मल कंडीशन पे जनरेटर में क्या होता है, इसमें जो इम्पीडेंस है वी बी आई दिखेगा that is equal to हमारा जनरेटर का, अगर आपको वी बाई आई दिखेगा तो आपको जनरेटर का रिएक्टेंस भी कवर होगा, ट्रांसफार्मर का भी रिएक्टेंस कवर होगा, प्लस सिस्टम का भी रिएक्टेंस कवर होगा, ठीक है। सो जो वी बाई आई है बेसिकली आपको क्या होगा, आपको वी बाई आई है बेसिकली ज़्यादा होगा, ठीक है, नॉर्मल कंडीशन पे, ठीक है। लेकिन जैसे ही आपको शॉर्ट होने से क्या हो रहा है, ये सब बाईपास हो गया। अभी अभी आपको वी बी आई में ओनली इतना ही इम्पीडेंस दिखा रहे हैं, तब आपको क्या हुआ, आपको इम्पीडेंस कम होने से आपको इसके बैकअप प्रोटेक्शन दे सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। ऐसे आपको सिस्टम में भी आप दे सकते हैं, अगर सिस्टम में भी कोई फॉल्ट है तो आपको इम्पीडेंस क्या होगा, नेट इम्पीडेंस कम हो जाएगा, ठीक है। तो आपको सिंपली ओनली करंट देखने से आपको आप वो अचीव नहीं कर रहे हैं बैकअप का फीचर, लेकिन आपको वोल्टेज और करंट देखने से ओनली दोनों वोल्टेज और करंट देख के आपको ऐसा voltage controlled over current relay रखने से या voltage dependent over current relay रखने से भी आप बैकअप का फीचर अचीव कर रहे हैं या नहीं है, तो आप सिंपली एक बैकअप इम्पीडेंस रिले लगाने से भी आप इसको अचीव कर रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सो पहले जैसे मैं बोला फ्रेंड्स, जो impedance protection is only for, यहाँ आपको ओनली फॉर आपको फेस फॉल्ट्स के लिए, ठीक है। आप न्यूट्रल में आपको Impedance Protection नहीं लगाना है, क्योंकि न्यूट्रल में आप अगर Impedance Protection लगा देगा, ठीक है, फॉर एग्जांपल आप जैसे अभी तक दे रहे हैं वोल्टेज है, अगर न्यूट्रल में ही आप वोल्टेज और से करंट दोनों देखकर इसका इम्पीडेंस रिले लगाना चाहते हैं, backup, backup earth fault impedance relay, तब आपको क्या होगा, इसका इम्पीडेंस है basically because of delta wise transformer है ना, उसकी वजह से क्या हो रहा है, इस साइड का इम्पीडेंस है इस साइड आपको आएगा नहीं है, ठीक है। सो यहाँ का जो फॉल्ट है बेसिकली इसी का ही रिस्ट्रेंट है, इसका तो ऑलरेडी हमारा जो मतलब जो ओवरऑल डिफरेंशियल के लिए पॉसिबल नहीं है आपको, इसी का ही आपको रिस्ट्रेन हो गया, मतलब सिस्टम का कोई भी अर्थ फॉल्ट में ये डिटेक्ट ही नहीं कर सकते, ठीक है। वो सिस्टम का बैकअप के लिए ये यूज़ ही नहीं होगा, फर्स्ट प्रॉब्लम है। और दूसरा प्रॉब्लम है जनरेटर में इसका जो ग्राउंडिंग इम्पीडेंस है बहुत ज़्यादा इम्पीडेंस है, ठीक है। तो इसका जो कैरेक्टरिस्टिक का जो सर्किल भी आपको बहुत ज़्यादा होना चाहिए नॉर्मली, ठीक है। और तीसरा प्रॉब्लम है, इसीलिए हम लोग को जनरेटर में कभी भी आपको backup backup earth fault protection चाहिए तो हमको only simple over current protection use करते हैं। सिंपली हम लोग न्यूट्रल में करंट लगा, सीटी लगा के जो हमारा stand by earth fault protection S C F protection बोलते हैं, उसको यूज़ करके हम लोग बैकअप अर्थ फॉल्ट प्रोटेक्शन लेते हैं, ठीक है। जो अभी तक जो डिस्कस कर रहे हैं Voltage Dependent Protection या नहीं तो backup impedance protection, that is purely आपको फेस फॉल्ट्स का इसका बैकअप प्रोटेक्शन है, ठीक है फ्रेंड्स। वन सेकेंड मैं क्लियर कर रहा हूँ, वो ओनली फेस फॉल्ट के लिए, आपको न्यूट्रल के लिए तो ये नहीं कर सकते, अर्थ फॉल्ट के लिए आपको Impedance Protection का तो आप यूज नहीं कर सकते, ठीक है फ्रेंड्स। सो हमने सिंपली आपको बैकअप Impedance Protection लगा के आपको यहाँ का आपको जनरेटर में हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग जनरेटर का केस में हम लोग इसका बैकअप प्रोटेक्शन दे पा रहे हैं, ठीक है। इसमें आपको सिंपली अगर मेरा करंट यहाँ है, ठीक है, आपको नॉर्मली क्या होना चाहिए, अगर इसका वी बाई आई, इसका वी बाई आई देखेगा तो इसका वी बाई आई क्या होगा, ये पूरा रिएक्टेंस है, ठीक है। पूरा इम्पीडेंस क्या होगा, जनरेटर का इम्पीडेंस, जनरेटर का रिएक्टेंस प्लस ट्रांसफार्मर का प्लस सिस्टम का जो आएगा वो आएगा हेल्दी कंडीशन पे, नॉर्मल ऑपरेशन पे, ठीक है। अगर कभी भी फॉल्ट हुआ है तो इसका यहाँ से नीचे हम रिएक्टेंस रखेंगे, ठीक है, जैसे आपको सिंपल इम्पीडेंस रिले है, ठीक है। इसका सर्किल का डायमीटर हम लोग ऐसे रखेंगे, इसका जो रेडियस है हमारा जो नॉर्मल हमारा जनरेटर प्लस ट्रांसफार्मर का रिएक्टेंस है वहाँ पे रखेगा तो इससे नीचे कुछ भी हो रहे हैं, ठीक है, उससे नीचे अगर कुछ भी हो रहे हैं, ठीक है, जो जनरेटर का और इसका ट्रांसफार्मर का, ठीक है, इसका नीचे कुछ भी प्लस आपका जो सिस्टम रिएक्टेंस है, ठीक है, हाँ, वो तीनों के नीचे अगर आपको कुछ भी इम्पीडेंस आ रहे हैं, मतलब उसमें आपको किसी ना किसी में फॉल्ट है, आपको इसीलिए इम्पीडेंस कम हो गया, ठीक है। सो नॉर्मल हमारा जो Impedance Protection है वही है, ठीक है। नॉर्मल हमारा इम्पीडेंस है जो रेटेड फुल लोड करंट पे जो इम्पीडेंस आएगा उस वो उस वैल्यू पे ये डायमीटर सेट कर दीजिए, तो इसका अंदर जो भी आपको आएगा that is fault है, ठीक है, आपको इम्पीडेंस कम हो रहे हैं, राइट। सो ऐसे ही आप चाहिए तो आपको ऑफसेट मो रिले है, जो हमारा मो रिले है बेसिकली सिंपली इम्पीडेंस रिले है, सिंपल इम्पीडेंस रिले है। अगर आप मो रिले यूज़ करना है तो आपको मो रिले भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मो रिले में यही एडवांटेज है, इसमें आप देखेंगे तो नॉन डायरेक्शनल रिले है, ठीक है। आप कोई भी क्वाड्रेंट है, अगर आपको करंट कोई भी डायरेक्शन है आप इसको ऑपरेट कर देगा, लेकिन यहाँ आप देखेगा तो ओनली फर्स्ट क्वाड्रेंट का ऑपरेशन है इसमें, ठीक है, बाकी कोई क्वाड्रेंट में इसका ऑपरेशन नहीं है। इसका operating region only इसका सर्किल का अंदर पार्ट है, इसका ऑपरेटिंग रीजन है। वो आप देखेगा तो most of the operating region is first quadrant है, ठीक है। लेकिन यहाँ का ऑपरेशन रीजन है सारे में ही है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, ठीक है। इसीलिए आपको impedance relay is non directional relay है। आपको अगर डायरेक्शनल फीचर चाहिए तब आप इसको मो रिले यूज़ करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये है हमारा आज के हमारा वीडियो है बैकअप, हमारा जो voltage dependent over current backup protection है और बैकअप Impedance Protection है फ्रेंड्स, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा इस प्रोटेक्शन के बारे में। हमारा साथ आगे भी बनाते रहिए for more and interesting videos. Thank you friends.